हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel Sidhi education hub में। मैं आशीष। हम लोग जीएस हिस्ट्री के अंतर्गत वैदिक काल पढ़ रहे थे, जिसके अंतर्गत मैंने दो वीडियो पहले से ही अपलोड कर दिए हैं, जहां पहले वीडियो में मैंने वैदिक काल का सामान्य परिचय बताया था। उसके बाद दूसरे वीडियो में मैंने वैदिक साहित्य प्रारंभ किया था, जिसके अंतर्गत पहले वीडियो में मैंने ved आपको बताया, ved से महत्वपूर्ण जो तथ्य पूछे जाते हैं वो भी मैंने आपको बताया। आज के इस वीडियो में सभी वेदों के जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं, आरण्यक हैं और उपनिषद हैं, उनके बारे में जानेंगे। साथ ही इन जो तीन अन्य वैदिक साहित्य हैं, इनमें कौन-कौन से महत्वपूर्ण वे तथ्य हैं जो परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, उनके बारे में भी हम जानेंगे। तो आइए मित्रों, एक चार्ट के माध्यम से सबसे पहले इसे समझते हैं, उसके बाद महत्वपूर्ण तथ्यों को जानते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने आपको पहले ही बताया था कि चार ved हैं, Rigveda, yajurveda, सामवेद और atharvaveda. अब इन चारों वेदों के अपने अपने ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्यक और उपनिषद हैं। सबसे पहले Rigveda का जो ब्राह्मण ग्रंथ है वो दो ब्राह्मण ग्रंथ हैं, एक इतरेय है, दूसरा क्या है, कौशितकी। पहला इतरेय है और दूसरा क्या है, कौशितकी। तो इतरेय को जहां महिदास इतरेय नामक ऋषि ने लिखा, वहीं कौशितकी को कुशीतक ऋषि ने लिखा। ये कौशितक जो ब्राह्मण ग्रंथ है इसको सांख्यान भी कहा जाता है, तो इसको आप याद रखेंगे। उसके बाद yajurveda का, yajurveda की मैंने आपको पहले ही बताई थी दो शाखाएं हैं। yajurveda की दो शाखाएं हैं, एक कृष्ण yajurveda, दूसरा शुक्ल yajurveda. तो कृष्ण yajurveda का जो ब्राह्मण ग्रंथ है उसका नाम है तैत्तिरीय, और जो शुक्ल yajurveda का ब्राह्मण ग्रंथ है उसका नाम क्या है, शतपथ। तैत्तिरीय ब्राह्मण ग्रंथ को तितिरिष ने लिखा है और शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ को, जो पूरे सभी ब्राह्मण ग्रंथों में सबसे महत्वपूर्ण है, उत्तर वैदिक काल को जानने का सबसे प्रमुख स्रोत है, इस ब्राह्मण ग्रंथ को लिखा है याज्ञवल्क्य ने। ऋषि याज्ञवल्क्य ने इस शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ को लिखा है। और मित्रों, यह प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है और कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है कि shatpath bramhan किस ved से संबंधित है या yajurveda की शुक्ल yajurveda के अंतर्गत जो ब्राह्मण ग्रंथ है वो कौन सा है, तो शतपथ है। और शतपथ ब्राह्मण ग्रंथ को किसने लिखा, याज्ञवल्क्य। तीसरा प्रश्न यह भी पूछा जाता है shatpath bramhan से कि उत्तर वैदिक काली, कालीन जो जीवन है, सामाजिक, धार्मिक, राजनीतिक और आर्थिक, तो उसे जानने का सबसे मुख्य स्रोत कौन है? तो वो है shatpath bramhan. तो shatpath bramhan की रचना किसने की है? याज्ञवल्क्य ऋषि ने। आइए सामवेद के हम लोग जानते हैं। सामवेद के तीन ब्राह्मण ग्रंथ हैं। पंचविश, जिसे तांड ऋषि ने लिखा है, इसीलिए पंचविश को तांड ब्राह्मण भी कहा जाता है। षटविश, षटविश को अद्भुत ऋषि ने लिखा है और जैमिनी, जैमिनी को जैमिनी ऋषि ने लिखा है। उसके बाद atharvaveda का केवल एक ब्राह्मण ग्रंथ है जिसका नाम है गोपथ, जिसे गोपथ ऋषि ने लिखा है। तो ये थे आपके ब्राह्मण ग्रंथ। उसके बाद Rigveda का, Rigveda के दो आरण्यक हैं, पहले का नाम इतरे है, दूसरे का नाम कौशितकी है। यही नाम होने के कारण मैंने उन्हें दोबारा नहीं लिखा है। तो जो ब्राह्मण ग्रंथ है उसी नाम से आरण्यक और उसी नाम से उपनिषद है, इसीलिए मैंने यहां नहीं लिखा है। तो अगर आपसे पूछे Rigveda का आरण्यक कौन कौन से हैं, तो एक है आपका इतरे और दूसरा क्या है कौशितकी। उपनिषद कौन कौन से हैं, एक इतरे है, दूसरा क्या है कौशितकी। उसके बाद कृष्ण yajurveda, कृष्ण yajurveda जो yajurveda की पहली शाखा है उसके चार आरण्यक हैं और चार ही उपनिषद हैं। तो तैतरी, मैत्रायणी, श्वेताश्वर और कठ, ये आरण्यक भी हैं और यही इसी नाम से क्या है उपनिषद। तैतरी, मैत्रायणी, श्वेताश्वर और कठ, ये कृष्ण yajurveda के चार आरण्यक हैं और यही कृष्ण yajurveda के चार उपनिषद हैं। उसके बाद शुक्ल yajurveda, तो शुक्ल yajurveda के जो दो आरण्यक आरण्यक हैं, एक बृहदारण्यक और दूसरा क्या है ईश, यह इसी नाम से उपनिषद भी है। ठीक है, ताकि आपको याद करने में ज्यादा दिक्कत ना हो, ज्यादा लिखा रहता है तो आपको दिक्कत डालता है। तो एक बार अगर आप इस तरह से याद कर लेंगे कि वही आपका जहां आरण्यक है वही उपनिषद है, तो आसानी से आपको याद हो जाएगा, ज्यादा परेशान नहीं करना है। और आपको इसी प्रकार का एक चार्ट बना लेना है ताकि आपको आसानी से ये क्या हो जाए, याद हो जाए। चलिए आगे समझते हैं। सामवेद, तो सामवेद के दो आरण्यक है, एक छांदोग्य, दूसरा क्या है केन, और यही दोनों इसके क्या हैं उपनिषद भी हैं, छांदोग्य और केन। अर्थात सामवेद के दो उपनिषद हैं, एक छांदोग्य है, दूसरा क्या है केन। atharvaveda, atharvaveda का कोई आरण्यक नहीं है, ये बहुत पूछा जाता है कि किस ved का कोई आरण्यक नहीं है, तो वो है क्या आपका atharvaveda. atharvaveda का कोई आरण्यक नहीं है। वहीं इसके तीन उपनिषद हैं, एक मुंडक है, दूसरा मुंडोक्य है, तीसरा क्या है प्रश्न। मुंडक, मुंडोक्य और प्रश्न उपनिषद। ठीक है, तो ये था आपका चार्ट। आप समझ तो रहे हैं कि जो आपका Rigveda का ब्राह्मण ग्रंथ है उसी नाम से आरण्यक है, उसी नाम से क्या है, उपनिषद। जैसे यहां पर इत रे, ठीक है, तो इतरे आरण्यक है और इतरे नाम से ही क्या है, उपनिषद। तो इसे आप एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको उतार डालिए। ठीक है मित्रों, तो अब अब हम लोग जानेंगे कि सबसे पहले ब्राह्मण ग्रंथ क्या है, ब्राह्मण ग्रंथ से महत्वपूर्ण कौन-कौन से तथ्य जो परीक्षा में पूछे जाते हैं, उसके बाद आरण्यक और उसके बाद हम लोग उपनिषद जो बहुत ही महत्वपूर्ण है तो उनके बारे में चलिए जानते हैं। ठीक है, तो आइए मित्रों ब्राह्मण ग्रंथ साहित्य के बारे में जानते हैं। देखिए, वैदिक साहित्य के अंतर्गत सबसे पहले वेदों की रचना हुई, किंतु वेदों में जो मंत्र लिखे गए थे वो शुद्ध पारिमार्जित संस्कृत भाषा में लिखे गए थे, जो सामान्य जनता को समझने में हमेशा कठिन लगते थे, उन्हें कठिनाई होती थी। तो उसको देखते हुए ब्राह्मण ग्रंथों की रचना हुई। ये जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं ये वेदों के व्याख्या ग्रंथ हैं और गद्य संस्कृत साहित्य में लिखे गए हैं। इसमें कहानी के माध्यम से यज्ञीय कर्मकांडों का वर्णन किया गया है। तो हम लोग सबसे पहले जो महत्वपूर्ण ब्राह्मण ग्रंथ शतपथ है उसमें किन बातों का उल्लेख किया गया है उनको जानेंगे। उसके बाद अन्य जो महत्वपूर्ण ब्राह्मण ग्रंथ हैं जिनमें महत्वपूर्ण बातें लिखी गई हैं या महत्वपूर्ण तथ्य हमें परीक्षा के दृष्टिकोण से लेना है उनको चलिए जान लेते हैं। तो सबसे पहले तो ब्राह्मण ग्रंथ क्या है, मैंने अभी आपको बता दिया कि ब्राह्मण ग्रंथ वेदों के व्याख्या ग्रंथ है जिसमें कहानी के माध्यम से यज्ञीय कर्मकांडों का वर्णन किया गया है। ध्यान ये रखना है कि ब्राह्मण गद्य ग्रंथ जो हैं गद्य में लिखे गए और ये संस्कृत गद्य साहित्य का प्राचीनतम रूप है। ध्यान रखिएगा, संस्कृत गद्य साहित्य का प्राचीनतम रूप किसे माना जाता है, ब्राह्मण ग्रंथों को। उसके बाद अब जो सबसे महत्वपूर्ण ब्राह्मण ग्रंथ है shatpath bramhan, उसे जानते हैं। तो shatpath bramhan में कौन-कौन सी चीजों का उल्लेख है। सबसे पहले shatpath bramhan ग्रंथ की किसने रचना की थी, याज्ञवल्क्य ऋषि ने।
इनको जरूर आप याद रखिएगा, ये बहुत पूछे जाते हैं, याज्ञवल्क्य ऋषि। उसके बाद शतपथ ब्राह्मण में के माध्यम से उत्तर वैदिक काल को जानने का यह सबसे महत्वपूर्ण साहित्यिक स्रोत है। जहां पूर्व वैदिक काल को जानने का सबसे महत्वपूर्ण और एकमात्र स्रोत Rigveda है, वहीं उत्तर वैदिक काल को जानने का सबसे महत्वपूर्ण जो साहित्यिक स्रोत है वो कौन है? शतपथ ब्राह्मण। याज्ञवल्क्य ऋषि ने इसकी रचना की थी, याज्ञवल्क्य ऋषि। सर्वप्रथम राम कथा का वर्णन, सर्वप्रथम राम कथा का वर्णन शतपथ ब्राह्मण में ही मिलता है। सर्वप्रथम राम कथा का वर्णन शतपथ ब्राह्मण में मिलता है। उसके बाद जल उत्प्लावन की कथा, जल उत्प्लावन की जो कथा है इसका भी वर्णन हमें सर्वप्रथम कहां मिलता है? शतपथ ब्राह्मण में। बाद में आधुनिक काल में छायावाद के प्रवर्तक कवि जयशंकर प्रसाद ने जो महाकाव्य लिखा कामायनी, उस कामायनी महाकाव्य का कथानक जो है वो इसी शतपथ ब्राह्मण से लिया गया है। तो ये कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है कि कामायनी महाकाव्य का कथानक किस ग्रंथ से लिया गया है, तो शतपथ ब्राह्मण से लिया गया है। ठीक है। उसके बाद एक महत्वपूर्ण तथ्य है कि एक ऋषि थे च्यवन ऋषि, एक ऋषि थे च्यवन ऋषि। तो च्यवन ऋषि को देवताओं के जो चिकित्सक थे, देवताओं के चिकित्सक भगवान आश्विनों ने उन्हें यौवन दान दिया था। इसका उल्लेख भी हमें कहां मिलता है? शतपथ ब्राह्मण में। ये च्यवन जो शब्द है इसी से च्यवनप्राश बना है। जो आज आधुनिक काल में आप च्यवनप्राश देखे होंगे, कई कंपनियों के आते हैं, तो ये च्यवनप्राश शब्द जो है इसी च्यवन से बना है। तो च्यवन ऋषि को यौवन दान, जीवन भर नौजवान रहने का जो वरदान है आश्विनो देवता ने दिया था, और इसका उल्लेख हमें इस ब्राह्मण ग्रंथ में मिलता है शतपथ में। तो ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य थे शतपथ ब्राह्मण से, इनको आपको याद रखना है। आइए कुछ अन्य जो ब्राह्मण ग्रंथ हैं जिनसे आपसे परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं उनको भी जान लेते हैं। सबसे पहले ऐतरेय ब्राह्मण से में सर्वप्रथम राजसूय यज्ञ का उल्लेख मिलता है। ये राजसूय यज्ञ क्या है? राजाओं का राज्याभिषेक के समय यह यज्ञ कराया जाता था जिसे हम क्या बोलते हैं? राजसूय यज्ञ। तो राजसूय यज्ञ का सर्वप्रथम उल्लेख ऐतरेय ब्राह्मण में मिलता है। यह Rigveda का ब्राह्मण ग्रंथ है। तो राजसूय यज्ञ, इसको इस तरह भी प्रश्न पूछा जाता है कि राज्याभिषेक संबंधित यज्ञ का उल्लेख किस ब्राह्मण ग्रंथ में मिलता है? तो ऐतरेय ब्राह्मण में। उसके बाद पंचविश ब्राह्मण जो सामवेद का ब्राह्मण ग्रंथ है, इसमें सबसे पहले वातस्त्रोम यज्ञ का उल्लेख मिलता है। ये वातस्त्रोम यज्ञ क्या था?
तो आर्य अन्य सभी को अनार्य बोलते थे। तो अनार्यों को आर्य बनाने के लिए एक शुद्धिकरण यज्ञ कराया जाता था, जिसे हम क्या बोलते हैं, वातस्त्रोम यज्ञ। इसे शुद्धिकरण यज्ञ भी बोलते हैं। तो आर्य अनार्यों को आर्य बनाने के लिए एक यज्ञ करते थे, जिसे हम क्या बोलते हैं, वातस्त्रोम यज्ञ, शुद्धिकरण यज्ञ। इसका उल्लेख हमें किस ब्राह्मण ग्रंथ में मिलता है? पंचविश में। उसके बाद गोपथ ब्राह्मण। गोपथ ब्राह्मण जो atharvaveda का ब्राह्मण ग्रंथ है, इसमें पहली बार अश्वमेध यज्ञ का उल्लेख मिलता है। अश्वमेध यज्ञ क्या है? राज्याभिषेक के बाद राजा कुछ घोड़ों को छोड़ा करता था और छोड़ने के बाद वो जितनी दूर तक बिना रोक टोक चला जाता था, वह संपूर्ण क्षेत्र उस राजा के अंतर्गत माना जाता था, उसके अधिकार में माना जाता था। तो अश्वमेध यज्ञ का उल्लेख गोपथ ब्राह्मण में मिलता है। सर्वप्रथम अश्वमेध यज्ञ का उल्लेख किस ब्राह्मण ग्रंथ में मिलता है? गोपथ ब्राह्मण में। इसी में एक और यज्ञ है अग्निष्टोम यज्ञ। तो अग्निष्टोम यज्ञ अभी पूछा नहीं गया है, लेकिन मान लीजिए भविष्य में पूछ सकता है, तो अग्निष्टोम यज्ञ का भी उल्लेख किसमें मिलता है? गोपथ ब्राह्मण में। इसमें अग्नि देवता की आराधना की जाती थी। उसके बाद सबसे पहले होम ग्रास किया जाता था, जौ का यज्ञ कुंड में हवन किया जाता था, उसके बाद फिर पशुओं की बलि दी जाती थी। तो ये अग्निष्टोम यज्ञ जो है, इसका भी उल्लेख किसमें मिलता है? गोपथ ब्राह्मण में। इसको याद रखिएगा। षटपिस ब्राह्मण, षटपिस ब्राह्मण में सर्वप्रथम प्राकृतिक आपदा जैसे भूकंप और अकाल, ये प्रश्न पूछा गया है कि किस ब्राह्मण ग्रंथ में प्राकृतिक आपदा का उल्लेख मिलता है। तो किस ब्राह्मण ग्रंथ में प्राकृतिक आपदा का उल्लेख मिलता है? षटविश ब्राह्मण ग्रंथ में। षटविश ब्राह्मण ग्रंथ में प्राकृतिक आपदा जैसे भूकंप और अकाल का उल्लेख मिलता है। तो ये है महत्वपूर्ण तथ्य जो ब्राह्मण ग्रंथ से पूछे जाते हैं। अगर इतना आप तैयार कर लेते हैं तो यूपीएससी से लेकर जितने भी क्षेत्रीय राज्य स्तरीय एग्जाम होते हैं उन सभी के लिए इतना आपके लिए सफिशियंट है। इतने में आपको मित्रों आपका काम हो जाएगा। तो देखिए, जो आरण्यक से प्रश्न पूछे जाते हैं तो सबसे पहले आरण्यक में आपको ये याद रखना है कि इसमें किन किस तरह की बातों का उल्लेख मिलता है, तो आध्यात्मिक एवं दार्शनिक बातों का। इन ग्रंथों की रचना एकांत में हुई, इसीलिए इन्हें वनों में हुई, इसीलिए इनको आरण्यक कहा जाता है। और एक जो महत्वपूर्ण तथ्य अभी तक पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस ved का कोई आरण्यक नहीं है, तो वो है atharvaveda. atharvaveda का कोई आरण्यक नहीं है।
तो इस तरह से तीन बातों को आपको याद रखना है। तो आइए मित्रों, अब उपनिषद के बारे में जानते हैं। उपनिषद आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है और इससे जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं वो परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। उपनिषद दो शब्दों से मिलकर बना है, उप और निषद। उप का अर्थ समीप तथा निषद का अर्थ बैठकर होता है, अर्थात वह ज्ञान जो शिष्य गुरुओं के समीप बैठकर प्राप्त करते थे उन्हें ही उपनिषद कहा जाता है। उपनिषद की जो कुल संख्या है वो कितनी है? 108। ये कई बार परीक्षा में पूछा गया है, याद रखिएगा। उपनिषदों की कुल संख्या 108 है। अगर इसकी भी विषय वस्तु की बात किया जाए तो इसमें भी आध्यात्म एवं दर्शन संबंधित, अर्थात ब्रह्म, मोक्ष, आत्मा से संबंधित प्रश्न आपको मिलेंगे, उनके उत्तर मिलेंगे। ठीक है, तो इसकी भी विषय वस्तु आध्यात्म एवं दर्शन है, लेकिन आध्यात्म एवं दर्शन का चरमोत्कर्ष अगर यह प्रश्न आपसे पूछा जाए, आध्यात्म एवं दर्शन का चरमोत्कर्ष, अगर आप पेन लिए हैं अभी तो इस बात को लिख लीजिए, आध्यात्म एवं दर्शन का चरमोत्कर्ष उपनिषदों को माना जाता है। ठीक है, और अगर यह कहा जाए कि आरण्यकों का महत्व क्यों घट गया, क्योंकि उपनिषदों ने आरण्यकों को आच्छादित कर दिया, अर्थात उपनिषदों की रचना के बाद आरण्यकों का महत्व घट गया। तो इस तरह से विषय वस्तु आप जान गए, कुल संख्या जान गए कितना, 108। एक और ध्यान रखिएगा मित्रों, आगे मैं आपको दर्शन बताऊंगा, सांख्य दर्शन, वेदांत दर्शन, तो कई दर्शन बताऊंगा, उनसे प्रमुख जो बातें हैं वो अन्य बातों को भी बताऊंगा। तो अभी आप समझ लीजिए कि वेदांत दर्शन का आधार जो है वो उपनिषदों को ही माना जाता है। वेदांत दर्शन का आधार, वैसे भी उपनिषदों को आपको पता ही है क्या कहा जाता है वेदांत, क्योंकि वैदिक साहित्य के अंतर्गत इनकी सबसे अंत में रचना हुई है। मैंने दोनों वीडियो में इस पर विशेष ध्यान दिया है और बार-बार मैं आपको बता रहा हूं कि ये, ये उपनिषदों को वेदांत कहा जाता है क्योंकि वैदिक साहित्य के अंतर्गत इनकी सबसे अंत में रचना हुई। तो वेदांत दर्शन का अगर आधार आपसे पूछा जाए तो वो क्या है, उपनिषद। तो आइए मित्रों, उपनिषद से संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनको जान लेते हैं जो परीक्षाओं में आपसे पूछे जाते हैं। तो चलिए सबसे पहले तैत्तिरीय उपनिषद में सर्वप्रथम गुरु शिष्य परंपरा का आदर्श रूप हमें मिलता है। तो गुरु शिष्य परंपरा का आदर्श रूप किस ग्रंथ में मिलता है? तैत्तिरीय उपनिषद में। सदा सत्य बोलो और सदा धर्म का पालन करो, ये दो आदर्श वाक्यों का उल्लेख सर्वप्रथम तैत्तिरीय उपनिषद में मिलता है। या सदा सत्य बोलो सदा धर्म का पालन करो, ये आदर्श वाक्य किस ग्रंथ से लिए गए हैं? तैत्तिरीय उपनिषद से। उसके बाद सांख्य दर्शन का सर्वप्रथम उल्लेख मैत्रायणी उपनिषद में मिलता है।
तो निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में सांख्य दर्शन का सर्वप्रथम वर्णन मिलता है? तो मैत्रायणी उपनिषद में। यम नचिकेता संवाद, ये बहुत पूछा गया है प्रश्न। यम नचिकेता संवाद का उल्लेख किस उपनिषद में मिलता है? तो कठोपनिषद में, यम नचिकेता संवाद। उसके बाद उत्तर वैदिक काल की एक विदुषी महिला थी जिनका नाम था गार्गी, और एक विद्वान ऋषि थे याज्ञवल्क्य जिन्होंने shatpath bramhan ग्रंथ की रचना की। इनके बीच में संवाद होता है राजा जनक के दरबार में। एक दूसरे से प्रश्न पूछे जाते हैं, एक दूसरे को उत्तर दिए जाते हैं। तो इस तरह का जो संवाद है यह राजा जनक के दरबार में होता है गार्गी याज्ञवल्क्य के मध्य। तो इसका उल्लेख हमें किस उपनिषद से मिलता है? बृहदारण्यक उपनिषद से। तो बृहदारण्यक उपनिषद में ही गार्गी याज्ञवल्क्य संवाद का उल्लेख मिलता है। यह बहुत महत्वपूर्ण तथ्य है छांदोग्य उपनिषद से संबंधित कि सर्वप्रथम देवकी पुत्र कृष्ण का उल्लेख, सर्वप्रथम देवकी पुत्र कृष्ण का उल्लेख किस उपनिषद में मिलता है? छांदोग्य उपनिषद में। तो छांदोग्य उपनिषद में देवकी पुत्र कृष्ण का उल्लेख मिलता है घोर अंगिरस ऋषि का शिष्य के रूप में। घोर अंगिरस शिष्य के, के रूप में देवकी पुत्र कृष्ण का उल्लेख मिलता है। तो कृष्ण का सर्वप्रथम उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? छांदोग्य उपनिषद में, जिसमें इन्हें घोर अंगिरस का शिष्य बताया गया है। उसके बाद आदर्श वाक्य सत्यमेव जयते, सत्यमेव जयते आदर्श वाक्य ये किस उपनिषद से लिया गया है? मुंडकोप उपनिषद से। तो मुंडकोप उपनिषद में ही सर्वप्रथम सत्यमेव जयते शब्द का प्रयोग किया गया। इसको आपको याद रखना है। ये सारे तथ्य परीक्षाओं में बहुत पूछे जाते हैं और पूछे गए हैं। उसके बाद गीता के निष्काम कर्म का वर्णन, गीता के निष्काम कर्म का वर्णन किस उपनिषद में मिलता है? ईश उपनिषद में गीता के निष्काम कर्म का वर्णन। उसके बाद अंतिम तथ्य है कि मुंडकोप उपनिषद में यज्ञ की आलोचना की गई है। तो किस उपनिषद में यज्ञ की आलोचना की गई है? मुंडकोप उपनिषद में। और यज्ञ को जर्जर नौका के समान बताया गया है मुंडकोप उपनिषद में। तो यह था मित्रों ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसे दोस्तों को आप शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल Sidhi education hub को सब्सक्राइब करिए। साथ ही मित्रों, इसके बाद वैदिक काल से संबंधित केवल दो और वीडियो आएंगे, जिसमें इसके आगे वाले वीडियो में आपको मिलेगा ऋग्वैदिक कालीन राजनीतिक, सामाजिक, धार्मिक और आर्थिक जीवन, और उसके बाद अगले वीडियो में आपका आएगा उत्तर वैदिक कालीन राजनैतिक, सामाजिक, धार्मिक और आर्थिक जीवन। और इस प्रकार से आपका वैदिक काल समाप्त हो जाएगा, वैदिक सभ्यता समाप्त हो जाएगी। और उसके बाद क्रमशः हम लोग आगे भी प्राचीन भारत के जो महत्वपूर्ण चीजें हैं उनको क्रमशः जानते रहेंगे। जुड़े रहिए मुझसे मेरे इस चैनल Sidhi education hub में। धन्यवाद।